में आपको प्रागैतिहासिक काल से संबंधित बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगी, जो कि अगर आप कला से शिक्षक बनना चाहते हैं तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस तरीके से ही क्वेश्चन इसमें लाया गया है जो कि प्रागैतिहासिक काल से एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। वीडियो बहुत लंबी नहीं है, लेकिन आप लोग ध्यान से देखिएगा। तो आधुनिक मानव को क्या कहा जाता था? तो आधुनिक मानव को होमो होम्यो सेपियंस कहा जाता है। यानी जो आधुनिक मानव है वह प्रागैतिहासिक काल आप पढ़ेंगे तो उसमें जो आदि मानव थे तो वो होमोसेपियंस मानव जो अलग एक प्रजाति है उसके पीढ़ी है आधुनिक मानव। ठीक है, तो इस प्रकार से चिंपैंजी, बंदर, फिर धीरे धीरे खड़े हुए मानव बने, धीरे धीरे उसमें परिवर्तन आया, तो वो जो प्रजाति है उसका नाम है होमो सेपियंस। आगे देखते हैं, आधुनिक मानव होमो सेपियंस का प्रादुर्भाव किस काल में हुआ? तो उत्तर पुरापाषाण काल में। यानी आधुनिक मानव जो है होमो सेपियंस जिसे कहते हैं, उनका जो प्रादुर्भाव किस काल में हुआ? तो उत्तर पाषाण काल में हुआ था। आगे है, प्रागैतिहासिक काल का एक गुण है क्या? लिखाई का आविष्कार नहीं हुआ था, तो ये गुण नहीं है। ठीक है, और आगे देखते हैं, कपास के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो मेहरगढ़ से प्राप्त हुए हैं कपास के प्राचीनतम साक्ष्य। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से पूछता भी है, कपास के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए? तो मेहरगढ़ से प्राप्त हुए हैं। आगे क्वेश्चन है, किस काल को आखेटक तथा खाद्य संग्राहक काल कहा जाता है? तो पूरा पाषाण काल को आखेटक तथा खाद्य संग्राहक काल कहा जाता है। आगे है क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, किस युग को चालकोलिथिक युग कहा जाता है? ताम्र पाषाण युग। ये अभी जब पढ़ेंगे पूरा पाषाण के बाद ताम्र माने जब तांबे का आविष्कार हुआ, यानी उस समय हर चीज़ तांबे का चल रहा था। ठीक है, तो ताम्र पाषाण युग, कांस्य युग, और देखिए टीन और तांबे को मिलाकर कांसा बना, यानी कांसा जो है वह मिश्र मिश्रित धातु है और तांबा ये धातु है। ठीक है, तो कुत्ता को आगे देखते हैं, कुत्ता को किस काल में पालतू पशु बनाया गया? तो मध्य पाषाण काल में कुत्ता को पालतू बनाया गया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा है कि कुत्ता को किस काल में पालतू पशु बनाया गया, तो मध्य पाषाण काल में। आगे क्वेश्चन है, कृषि का प्रथम साक्ष्य किस स्थान से प्राप्त हुआ? तो मेहरगढ़ से ही प्राप्त हुआ है। और चावल के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो कोल्डिहवा से प्राप्त हुए हैं।
आगे देखते हैं, दसवां Question है, तांबवती नाम से किस संस्कृति को जाना जाता है? तो आहार संस्कृति को जाना जाता है। ताम्रपाषाण कालीन इनाम गांव बस्ती किस संस्कृति से संबंधित है? तो जोरवे संस्कृति से संबंधित है। आगे Question है, ताम्र संचय संबंधित है गिरवणी मृदभांड से। और Question है, नवपाषाण काल में मानव था उत्पादक एवं उपभोक्ता। नवदा टोली का उत्खनन किसने करवाया था? एच डी सांकलिया ने। नवदा टोली किस राज्य में अवस्थित है? तो मध्य प्रदेश में अवस्थित है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, और ऐसे इंपॉर्टेंट Question, इससे भी अच्छे Question नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगा। और अभी तक channel को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ Subscribe करके बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करिए, जिससे नोटिफिकेशन पहुंचे, आपका वीडियो मिस ना हो, आपकी तैयारी अच्छी बनी रहे। अच्छा लगे तो अपने दोस्तों तक शेयर करें, लाइक करें और कमेंट में अपने सुझाव ज़रूर दें। Thank you.